एलो एप्रिवन वैलकॉम टू आर चानल तो स्टार्ट करते हैं डिजिटल मीटर के स्पेसिफिकेशन्स ते तो सबसे पहले आप यह देखिए यह होता है अपना टैकोमीटर यह होता है अपना स्पीडोमीटर और यह होता है अपना ओडो मीटर तो यह एक Honda Hornet का टिपिकल डिजिटल मीटर सबसे पहले बटन स्पैसिविकिशन देख लेता है जो लेफ्ट साइड में बटन होता है वो सिलेक्ट बटन होता है और इसके राइट साइड में जो बटन होता है वो होता है सैट बटन ओके अपार्ट फॉम देट हम सिन्हें ये जो है डिजिटल क्लॉक है यह टूटल किलॉमीटर्स ड्रिवें तो यहां पर आप देख सकता है यह सिल्यक्ट बटन है और ये ऋस्दना है तो यहाँ पर हम सीखने वाले कि trip change कैसे करें देखिए मैंने एक बार प्रेस करा trip A आ गई है अब देख सकते है trip A देखिए अब मैं फिर से प्रेस करूँगा तो trip B आ जाएगी देखिए trip B चेंज हो गई है दोने trip सेम थी मेरे किलूमेटर में तो मैं फिर से इसको total पे तो हम trip A और trip B को zero करने जा रहे हैं उसके बाद हम clock adjust करेंगे तो मैं आपको बता दूँ यह सारी information मैंने एक manual से लिए होंडा होर्नेट 160R का जो manual है उससे मैंने यह सारी information लिए है तो trip को zero करने के लिए सबसे पहले select button को आप एक बार press करें फिर जो set button है उसको आप 3 second तक press करें देखे trip zero हो गई है आप देख सकते हैं फिर से select button को press करें उसके बाद set button को फिर से 3 second तक press करें तो देखे trip B भी zero हो गई है और फिर हमने total तो हम digital clock को adjust करने जा रहे हैं तो आगे बढ़ते हैं देखे left side select button right side set button दोनों को एक साथ आपको 3 second से ज़्यादा press करना है देखे ये blink होने लगा है तो हम इसको adjust कर सकते हैं select button को हम एक बार और दबाएंगे तो हम minute पर आजाएंगे तो minute को भी हम adjust कर सकते हैं आपको set button को press करना होगा तो minutes increase हो जाएंगे देख लिए जाप फिर select button को एक बार और प्रेस कीजिए आपका digital meter original mode में आ जाएगा उसके बाद आप trip change कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं manual के साब साब थोड़ा सा और specification दिया गया है digital meter का तो आप इसको थोड़ा सा pause करके वीडियो देख लीजिए तो इसमें digital meter के identities के functions दिये गए हैं तो आप यह भी पढ़ सकते हैं तो हम देखने वाले हैं जो यह एम है digital clock का इसको PM कैसे करें तो सबसे पहले जो आर वाला number दिख रहा है जो यहाँ पर 11 है उसको हमको एक cycle पूरा गुमाना होगा यानि जो अपना right side वाला button है उसको अपनको 11 बार फिर से प्रेस करना होगा यानि एक cycle पूरी कर दो that means simple way मैं समझाओं तो दिन के 12 बज़े से रात के 12 बज़े तक हमको इसको adjust करना पड़ेगा तो यह AM PM हो जाएगा change